सैक्षनिक जगत का सम्मान जब किसी विद्यार्थी को मिलता है माथे पर पगड़ी सजती है तो उसके लिए वो दिन बहुत गौरव का होता है और आज हम माखनला चतुरवेदी राश्ट्रिय पत्रकारिता एवं संचार विश्विद्याले के चतुर्थ दीक्षान समारो का जो आयोजन किया गया भवे आयोजन रहा और साढ़े 400 विद्यार्थियों को यहां पर अलग-अलग उपाधिया प्रदान की गई डॉक्ट्रेट की भी उपाधी प्रदान की गई है उप्राश्ट्र पती के हाथों से उपाधी मिली है इस नवीन भवे परिसर में आपका आ दिली से प्रकासि समाचार पत्रों को आधार बना कर मैंने उन पर कंटेंट अनलाइसिस किया और 2014 का रेजिस्ट्रेशन था और मेरे को 2021 में आवाड हो गई थी और आज इश्वर की और उपर की वाले की मर्जी है कि भारत के सर्वोच पद किसे दूत्या नंबर पर माननी है माम ही उपराष्ट पदी जीना मुझे डिगरे दी है देखिए सर पर्थम मैं यह कहना चाहता हूं कि कि जब किसी का सम्मान होता है तो बहुत गर्वे की बात होती है क्योंकि इसमें दो कारण होते हैं आपका परिश्रम हैता है पहली चीज़ दूसरा आपकी रहती है कि आपने उस परिश्रम को कितने इमांदारी पूरवक किया हैं मेरा ऐसा मानना है कि आज के समय की जो पत्रकारिता हो गई है उस पत्रकारिता में कहीं न कहीं मुझे भी यह चीज़ को दुख लगता है क्योंकि जब आप पढ़ाई करके निकलते हो तो आपको क्या पढ़ाया जाता है कि आपको इमांदार पूरवक और बिना करप्ट आपके आपको पत्रकारिता करनी लेकिन भरष्टाचार से लिप्त आज की पत्रकारिता हो चुकी और वो इसलिए हो चुकी है क्योंकि अब जो है वो पार्टी संरक्षण में पत्रकारिता चल रही है ये नया जो नवीन जो कैंपस है विसन खेडीगा वो अज सच मुझ ऐसा जगमगारा है लग रहा है कि सभी इसके रंग में रंगे और हमारे साथ जो अभी हस्ती मौजूद हैं वो एक यंग प्रोफेशनल है जो माखल लाल चतुरवेदी राश्ट्रिय पत्रकारिता मचते हैं आपका बहले बहुत-बहुत हमारे चैनल पर स्वागत में जाओंगी आप अपना परीचे दें जो आज डिग्री मिली है वो बताएं अभी क्या आप विशेश कर रही है इस विश्विद्याले से आपको क्या मिले बहुत-बहुत धेनेवाद नमस्कार मेरा नाम म और मैं 2022 में यहां से पास आउट हुई थी और मुझे बता कि बहुत अच्छा लगेगा कि महज 23 साल की उमर में मैंने भोकता मामले भी भाग में अभी मैं सीनियर यंग प्रोफेशल के रूप में कारे रत हूँ और इससे पहले मैं Ministry of Culture में as a consultant काम कर चुकी हूँ जो आप जानते हैं कि अजादी के अमरित महुत्सों का एक अलग से सची वाले बना था तो वहां पर मैं सलाकार के रूप में कारे कर चुकी हूँ और वह भी तब जब मैं यहां की student थी और अब यह और गर्व की बात है कि मैं यहां से पास आउट होके महस 23 वर्ष की उम्र में भारत सरकार के एक बहुत अच्छे विभाग में senior rank professional के रूप में कारे रथ हूँ इसके अलामा तो मैं आज भूल गई हूँ कि मेरे अंदर एक भारत सरकार की अधिकारी है मैं अभी एक normal student जिसको जो खुशी मिलती है डिगरी लेके अपने campus को देखके अपने पुराने दोस्तों को देखके वही खुशी है और वो शायद खुशी आपका camera कैद भी कर पा रहा होगा जब किसी भी विद्यार्थी को कोई सम्मान प्राप्त होता है सो सबसे ज्यादा खुशी जो है वो किसी भी सिक्षक को होती और हमारा ये गौरव है कि माखनलाल चतुरवेदी राश्ट् पत्रकारिता एवं संचार विश्विद्याले में डॉक्टर आरती सारंग मैम जो वरतमान में जन संचार विभाग की विवागा द्यक्ष है साथी लाइब्रेरी साइंस की भी हेड हैं तो कैसा लगता है जब विद्यार्थी अलग-अलग जगह पर परचम लहरा रहे हैं तो किसी भी शिक्षक के लिए ये बहुत गहरों का विश्य होता है जब अपने पास आज जगे जगे से बच्चे आए हैं और उनको सम्मान मिला किसी ने इस नात्कोतर इस तरह पर डिग्री प्राप्त करी किसी की पिएजडी की डिग्री थी कुछ तीन बच्चों ने मैड खुशी होती है और लगता है कि जो हम काम कर रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं हम सफल हो पा रहे हैं बहुत अच्छी बात कहीं आपने और बस मैं चाहूंगी कि आप एक लाइन में कुछ भी अपने जो आपके विद्यार्थी रहे हैं जिनको आपने पढ़ाया हो या आज आज और ये मान के चलें कि हम जहां पर भी काम कर रहे हैं वो देश की सेवा हमको करना है तो जो भी उनके पास काम है उस काम को वो बहुत इमानदारी से महनत से लगन से करेंगे तो वो बिल्कुल सफल रहेंगे और जब हम एक अच्छे नागरिक देश के प्रति हमारी जब जो स वो बहुत अच्छी रहेगी तो हम हर काम करने में बहुत अच्छे से उसको कर पाएंगे और सबसे बड़ी बात कि अपने परिवार से जुड़े रहें क्योंकि जब परिवार से इंसान जुड़ा रहता है तो वो हर काम कर पाता है परिवार से मतलब में वही है कि हम अपने मा बाप मम जो हमारे माता पिता है उनकी सेवा हमारे परिवार को सबसे पहले हमारे परिवार देखेंगे तो हम सौभविक तोर पे देश की सेवा करते हैं बहुत अच्छा लगा हमने आरती सारंग मैम से भी बात की और उनके भी विचार जाने इस गौरब मही जो आज का ये नमस्कार